नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो देखिए जी 2024 की पहली बारिश और बर्फबारी आज से हो चुकी है स्टार्ट। ना जाने कितने दिन ये चलने वाली है। बहुत अच्छी बात है, कृषि बागवान भाई जो बहुत ज्यादा खुश हैं, हम लोग भी खुश हैं। धूल मिट्टी से मिली है राहत, लेकिन ठंड जो है ना बढ़ चुकी है। मैंने बड़े बड़े जो कोट वगैरह हैं, मोटे मोटे कपड़े ना थोड़े से रख दिए थे, तो मुझे लगता है अब ये वापस निकालने ही पड़ेंगे। तो मौसम का जो नज़ारा है ना बाहर का, सिर्फ और सिर्फ बारिश और पानी ही नजर आएगा। चाहे आप छतों पे देख लीजिए, गाड़ियों पे देख लीजिए, रोडों पे देख लीजिए, हमारे घर के आंगन में देख लीजिए, सिर्फ और सिर्फ पानी ही दिखेगा। पहाड़ियां बर्फ से ढकी हैं और जो लो हाइट की जो पहाड़ियां जो बहुत ज़्यादा हाइट में नहीं हैं, वो सिर्फ बारिश ही बारिश से ही गीली गीली हो रखी हैं। बहुत अच्छी बात है, धरती माता को थोड़ी सी राहत मिली भाई। हम लोगों को जब प्यास लगती है ना तो हम कितने ज़्यादा, हमारा गला सूखा हो जाता है, हम चल नहीं पाते, तो धरती माता को भी प्यास लगी थी। तो फाइन अभी नहीं हुई है, अभी तो मैं कहूँगी कि दो तीन दिन रेगुलर ऐसी बारिश रहेगी ना, तब अच्छी सी नमी आएगी, पानी की जो सोर्सेज हैं वो बढ़ेंगे, गर्मियों में हमें पानी की कमी नहीं होगी। और पहाड़ों पे जो बर्फ गिरती है ना, वही तो पानी बनकर गिरते हैं। तो देखिए इतनी ज़्यादा स्नोफॉल हो रही है ना, क्या बताऊं मैं। हाइटों में खूब सारा स्नोफॉल हो रहा है, शिमला कह लीजिए, रिकांग पियो कह लीजिए, कुल्लू मनाली कह लीजिए, अच्छा खासा स्नोफॉल हो रखा है भाई, मजा ही आ गया। बर्फ में खेलने का खूब मजा आता है। लेकिन हमारे यहाँ तो सिर्फ और सिर्फ बारिश ही चल रही है, क्योंकि ये थोड़ा सा लो हाइट में है। हाँ, अगर टेम्परेचर और ज़्यादा डाउन होता तो हो सकता है थोड़ा हमारे एरिया तक भी बर्फबारी हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए मैं अभी स्कूल जा रही हूँ, लेकिन स्कूल जाने से पहले पानी भी मुझे भर के लेके जाना है पीने के लिए, क्योंकि ऐसे मौसम में जो सप्लाई का पानी ना बहुत गंदा आता है। मैं तो वैसे भी पीने के लिए जो है साफ वाला पानी लेके जाती हूँ। तो पानी भरते हुए तो भीगी गई थी, क्योंकि अभी पानी का प्रेशर बहुत ज़्यादा है और बारिश के पानी से भीगी, कीचड़ हो गया है, कपड़े गंदे हो गए हैं, क्या ही बताऊँ। और मुझे कुछ सिलाई का सामान भी लेकर जाना था। और मज़े की बात बताऊँ कि आज जो है सुबह से लाइट ही नहीं थी, आज नहाना भी नहीं हो पाया। और एक डिसएडवांटेज होता है ये इस टाइप के मकान के लिए। और बच्चे भी हमारे आज तीन ही आए थे, thank God कि स्कूल में लाइट थी, वरना ऐसे मौसम में ना बच्चे बड़े परेशान हो जाते हैं। तो स्कूल से बाहर का व्यू देखिए आप, कितना खूबसूरत है, गीला गीला सा है लेकिन काफी अच्छा लग रहा है। तो लाइट ना होने की वजह से देखिए हीटर बंद हो जाते हैं, काम बहुत सारे मेरे ठप हो जाते हैं। लेकिन अगर गांव वाले घर हो ना तो आग जला के हम आग सेक सकते हैं, खाना बना सकते हैं, लेकिन पानी गर्म कर सकते हैं। लेकिन जो रेंटल हाउसेज होते हैं ना, ये थोड़ा सा डिसएडवांटेज होता है इन मकानों का। तो एक बजे का टाइम हुआ, थोड़ी देर हमने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड किया और उसके बाद हम चले जी घर। गीला गीला मौसम है, गाड़ियां गीली हो चुकी है, सीट गीली हो गई है, गंदे जूतों से देखिए गाड़ी के जो मैट्स होते हैं ना वो भी गंदे गंदे से हो गए हैं, तो एडजस्ट करना पड़ेगा। और एक और मजे की बात बताऊं कि आज मैं नहा के नहीं गई हूँ, गई थी स्कूल, क्योंकि लाइट नहीं थी। लाइट ना होने की वजह से पानी कितना ही गर्म कर पाते हम गैस चूल्हे पे, लेकिन अगर दूसरे वाला होता ना, आग जलाने वाला चूल्हा, तो डेफिनेटली पानी भी गर्म होता, आग भी हम सेक पाते। चलिए कोई बात नहीं। मेरे घर के पास से आसपास का व्यू देखिए आप, कितना खूबसूरत है, बहुत ही अच्छा लग रहा है, खिला खिला सा है, हरी हरी घास उगेगी, अब बसंत ऋतु आएगी, फूल ही फूल खिलेंगे चारों तरफ, अच्छा मौसम होगा। तो जैसे ही रूम के अंदर एंटर किया मैंने, सबसे पहले मैंने ये चेक किया कि लाइट है या नहीं है। तो फाइनली लाइट भी थी।
अब देखिए घर के कामों में जुट जाते हैं। बाहर चल रही है झमाझम बारिश तो अंदर करेंगे हम अपने घर के काम। काम मेरे तभी हो पाते हैं घर के अंदर बारिश वाले मौसम में, अगर लाइट हो तो। लाइट थी तो मैंने क्या किया, ओवरकोट ही सिर्फ़ चेंज किया है, बाहर से जैकेट पहन ली, टोपी पहन ली। हमने ना टोपी, ग्लव्स मोटे मोटे जो सॉक्स वगैरह है ये पहनने छोड़ दिए थे, तो अब लगता है ये वापस पहनने पड़ेंगे। तो अब करते हैं काम। तो एक और डिसएडवांटेज है बारिश का इस एरिया में, खासकर मेरे घर के आसपास का जो जिस तरीके का हमारा मकान है। कपड़े धो रखे थे, सूखने के लिए डाले थे उसमें वॉशिंग मशीन में स्पिन कर रखे थे, लेकिन सूखने के लिए बाहर जगह ही नहीं बची है। ऐसी जगह पे जो हमने वायर लगा रखी है ना, केबल लगा रखी है कि उसके ऊपर डालेंगे तो पानी के सारे छींटे पड़ेंगे और कपड़े गीले हो जाते हैं। तो हमने क्या किया कि सारे कपड़े मैंने घर के अंदर ही इस तरह बिखेर दिए, क्योंकि रूम का जो टेम्परेचर होता है बाहर से थोड़ा सा अच्छा ही रहता है, तो थोड़े थोड़े सूखते ही जाएँगे। क्योंकि बाहर का माहौल तो देखिए ऐसे ही गाड़ी भी पास में ही लगा दी है ताकि ज़्यादा हमें चलना ना पड़े। तो बहुत एक्सट्रीम लेवल की बारिश हो रही है, मज़ेदार मौसम है। तो मुझे लगी है जी भूख। मैंने अपनी भूख देखी, आज चाय पी के और नमकीन खा के ही मिटाई है। पौने दो के आसपास का हो रहा है टाइम। मस्त चाय और मट्ठी खाने के बाद फिर मैं अपने काम में लग गई थी। तो दो आपने नोटिस किया होगा पहले भी वीडियोस में मेरे ना कुछ दिनों पहले से बैक पेन हुआ था और बीच में ठीक भी हो गया था मेडिसिन खाने के बाद, मालिश करने के बाद। तो वापस जैसे सर्दियाँ आती है ना फिर से ये चालू हो गया। तो मैंने क्या किया कि गर्म पानी की बोतल में खूब उबलता हुआ पानी डाल दिया और इसको अपने कपड़ों के अंदर जहाँ पे दर्द हो रहा है उस जगह पर दुपट्टे की सहायता से अच्छे से टक कर दिया, अच्छे से सिक्योर किया ताकि ये खिसके ना। अगर मैं रेस्ट करती हूँ, सो जाती हूँ तो मेरे माइंड में सारे काम चलते रहते हैं। ये काम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, शादी के कपड़े हैं, मुझे बना के इन्हें टाइम पे रिटर्न भी करना है। तो मेरे पास एक यही चारा था जिससे कि मुझे दर्द भी ना हो, रिलीफ भी रहे और मेरा काम भी करती रहूँगी। और काफ़ी समय काम करने के बाद देखिए हर्षित को मैंने प्रॉमिस किया था कि जब भी बारिश आएगी मैं तुझे पकौड़े बना के खिलाऊँगी। तो अब प्रॉमिस किया है तो प्रॉमिस तो पूरा करना ही पड़ेगा। तो मैंने क्या किया कि उसके आने का भी समय हो रहा है तो चलिए फटाफट से आलू काट दिए, प्याज काट दिया, एक हरी मिर्च और लहसुन को अच्छे से कूट के उसके ही पानी के साथ इसको घोल को बना दे रही हूँ। और बाकी वही रेगुलर वाले मसाले होते हैं, थोड़ी सी अदरक भी डाल दी क्योंकि आजकल सर्दी है। और बेसन ना थोड़ा सा गर्म होता है तासीर में, इससे कभी कभी एसिडिटी भी होती है, तो मैं अजवाइन भी डाल दे रही हूँ और थोड़ी सी हींग भी। वही रेगुलर वाले मसालों के साथ अच्छे से घोल बना के रख दे रही हूँ। तैयारियाँ तो पूरी कर दे रही हूँ, जैसे कि कढ़ाई में मैंने ऑयल भी लगा के रखा है। तो थोड़ी देर के लिए फिर इसको बंद कर देती हूँ। जब वो आएगा उसी टाइम फटाफट से गर्मा गर्म पकौड़े तल दूँगी और वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा, क्योंकि अगर मैं अभी नहीं बनाऊँगी ना, सारी तैयारियाँ नहीं करूँगी तो उसके अंदर पेशेंस नहीं, उसको बहुत ज़्यादा भूख लगी रहती है। तो चलिए जी एक और बात आपको बता देते हैं। जब मैं स्कूल से लौटी थी, जैसे ही मैंने अपनी गाड़ी को पार्क किया तो चाबी मैं गाड़ी में ही लगा के छोड़ गई थी। हर्षित का फोन आया कि मम्मा बहुत तेज बारिश हो रही है, आप मुझे लेने आ जाइए। सारे मैं चाबियाँ ढूंढ ढूंढ के थक गई गाड़ी की चाबी। तो क्या हुआ कि गाड़ी लॉक थी, तो thank God की डिक्की खुली थी, डिक्की में से अंदर घुसी, फिर जाके चाबी निकाली, फिर जाके गाड़ी स्टार्ट करके यहाँ पहुँची। तो जैसे ही यहाँ पहुँची जी हर्षित को मैंने रिसीव किया और चल पड़ी मैं वापस। तो यहाँ पे आज एक्सीडेंट होते होते रह गया था मेरा। सामने से एक भाई साहब आ रहे थे, उन्होंने बिल्कुल भी सिग्नल नहीं दे रखा था कि वो किस तरफ जा रहे हैं।
और मैंने तो सिग्नल दे ही रखा था कि मुझे टर्न करके वापस जाना है, क्योंकि जहाँ पे दो तीन रोड होते हैं ना, वहाँ पे सिग्नल देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वरना हमें थोड़ी पता कि वो किस तरफ़ जा रहे हैं। मुझे लगा वो सीधा नेशनल हाईवे में आगे की तरफ़ जा रहे हैं। तो एक तो देखिए विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम है, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है और धुआँ धुआँ सा है, पानी इतना तेज़ हो रहा है और वाइपर भी काम नहीं कर रहे थे और गर, ठंड की वजह से फ्रंट वाला जो ग्लास है उस पर देखिए मॉइस्चर सा जम रहा था। तो ऐसी सिचुएशन में बहुत सी संभल के चलने की ज़रूरत होती है। हॉर्न बजा दिया कीजिए या फिर सिग्नल दे दिया कीजिए या फिर बहुत ही आराम से चलो। भाई गाड़ी नहीं, सामने पशु भी होते हैं, एनिमल्स होते हैं, कुत्ते होते हैं, आवारा पशु जो रोड पे चलते वो होते हैं। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं भाई ब्लाइंड होके चलते हैं, ये बहुत गलत बात लगी मुझे। तो चलिए घर आ गए हैं, हर्षित को लगी है बहुत तेज भूख। तो फाइनली मैंने अपनी गाड़ी की चाबी देखी यहाँ पे रख दी, यही मेरी जगह है, यहाँ नहीं मिलती तो फिर कहीं नहीं मिलती है। तो हर्षित को सरप्राइज दिया मैंने आज कि आज मैंने गर्मा गर्म पकौड़े बना रखे हैं, तो फटाफट से बना देते हैं। घोल बना रखा है, बनाए तो अभी है नहीं। हर्षित बहुत ज़्यादा खुश हो गया था कि चलिए आज इसकी मुराद हुई पूरी। तो फटाफट से देखिए मैंने काफ़ी सारे बन गए थे, दो आलू, दो तीन आलू थे और दो से तीन प्याज मैंने डाले थे। आपको बताऊं मैं अच्छे से टेस्टी टेस्टी से पकौड़े खाने के बाद हमने डिनर भी नहीं किया था, क्योंकि टाइम भी ऐसा हो गया था, छः कर बजे हमने खाए थे, उसके बाद पूजा पाठ करी थी, उसका डिनर करने का मन ही नहीं किया था। और उसके बाद फिर से देखिए मैं सिलाई के काम में लगी थी, थोड़ा सा काम मेरा बचा था, दो सूट मैंने आज कंप्लीट रेडी किए हैं जो शादी वाले कपड़े थे। आज मुझे काफ़ी अच्छा लगा, थोड़ा बर्डन मेरा कम हो गया था। आज का जो मेरा दिन था ना थोड़ा सा लंबा था लेकिन हेक्टिक था, सुबह से लेकर शाम तक मैं काम में ही लगी थी और कमर का दर्द मेरा काफ़ी सही था गर्म पानी की बोतल से। साढ़े दस बजे का टाइम हो रहा है, मैं थक गई हूँ, मैं जा रही हूँ सोने। आपको मिलूंगी।